Good morning. EXCEL TECHNICAL CLASSES में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। तो हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं Norton's theorem. पिछले वीडियो में मैंने देखा था थेवेनिन थ्योरम, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Norton's theorem. तो स्टेटमेंट क्या होगा इसका, आप लोग लिखिए। इस प्रमेय, यह प्रमेय थेवेनिन प्रमेय का दूसरा रूप है। थेवेनिन थ्योरम में हम दो सिरा नेटवर्क को वीटीएच एवं सीरीज रेजिस्टेंस आरटीएच को वोल्टेज सोर्स में चेंज करते हैं, जबकि Norton's theorem में हम दो सिरा नेटवर्क को करंट सोर्स में चेंज करते हैं। तो ये हो गई इसकी स्टेटमेंट। अब इस पे एक हम न्यूमेरिकल लेते हैं और उस न्यूमेरिकल से हम सॉल्व करते हैं कैसे Norton's theorem के क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। ये है क्वेश्चन, 21 वोल्ट की बैटरी है, 4 ओम, 6 ओम, 6 ओम, 2 ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। इस 2 ओम में जाने वाली करंट का मान ज्ञात करना है, वो भी Norton's theorem की सहायता से। तो आओ देखते हैं, कोई भी सवाल दिया हो तो Norton's theorem से किस प्रकार से हल करते हैं। उसका स्टेप 1, पहला स्टेप क्या होगा कि जिस रेजिस्टेंस में जाने वाली करंट का मान पूछा जाए, इसमें पूछा गया है या इसमें पूछा जाए या इसमें पूछा जाए या इसमें पूछा जाए, किसी में भी पूछा जाए तो उस रेजिस्टेंस को हटा देते हैं, उसे शॉर्ट सर्किट कर देते हैं। पहला स्टेप, जिस रेजिस्टेंस में करंट की वैल्यू पूछी जाए उस रेजिस्टेंस को हटा के उसको शॉर्ट सर्किट कर दो। तो हमारा फिगर कुछ इस तरह से बनेगा। तो अब हम क्या करेंगे कि जिस रेजिस्टेंस को हटाएं शॉर्ट सर्किट किए हैं, वहीं पे हमको short circuit current, short circuit current का मान ज्ञात करना होता है। तब यहाँ पे हमको शॉर्ट सर्किट करंट चाहिए, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे आई का मान निकालना है, शॉर्ट सर्किट करंट का मान। देखो कैसे निकालते हैं अब हम लोग। तो अगर हमको इसका मान निकालना है तो यहाँ से देखो कितना वोल्ट की बैटरी है, 21 वोल्ट की बैटरी है। तो टोटल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस चाहिए, तो ये 6 ओम, ये 6 ओम किसमें हो जाएगा, पैरेलल में। तो पहले हमको आर का मान चाहिए, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, 6 ओम पैरेलल में 6 ओम और प्लस सीरीज में 4 ओम। तो यहाँ से हम हल करेंगे कितना आ जाएगा ये, तो 6 6 3 हो जाएगा और 4 3 7। टोटल रेजिस्टेंस आ गया कितना, 7 ओम। तो यहाँ से निकलने वाली धारा का मान कितना होगा वो निकाल लेते हैं। तो आई बराबर हो जाएगा हमारा वोल्टेज कितना है 21 बटे सेवन, तो आ जाएगा कितना थ्री एम्पियर। अब ये जो थ्री एम्पियर करंट आई है वो यहाँ से निकल रही है, तो यहाँ से निकल के यहाँ पे आएगी तीन एम्पियर करंट। अब दो भाग में डिवाइड करना है तो I S C का मान निकालना है। तो वैसे तो अगर दो भाग में डिवाइड हो है अगर, तो यहाँ से जाने वाली करंट का मान निकालना होता है तो करंट डिवाइडर रूल का प्रयोग किया जाता है। लेकिन स्पेशल केस क्या होता है कि यदि दोनों रेजिस्टेंस इक्वल हों, पैरेलल में लगे दोनों रेजिस्टेंस यदि इक्वल हों तो जो करंट आती है वो दोनों में समान भाग में बट जाती है। तो यहाँ से डायरेक्ट निकल आएगा हमारा I S C बराबर कितना, इसका आधा कर देंगे, कितना आ जाएगा वन पॉइंट फाइव एम्पियर। ये हमारा क्या निकल आया, I S C, मतलब शॉर्ट सर्किट करंट निकल आया। ये हो गया हमारा स्टेप फर्स्ट। अब हम देखते हैं स्टेप सेकंड। अब स्टेप सेकंड में हमको नॉर्टन रेजिस्टेंस निकालना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि ए और बी के क्रॉस निकालना है हमें। तो यहाँ से हम देखेंगे यहाँ पे क्या लगा है, वोल्टेज सोर्स। तो वोल्टेज सोर्स को क्या कर देंगे हम, शॉर्ट सर्किट। अगर करंट सोर्स होता तो ओपन सर्किट। तो आओ देखो किस प्रकार से हमारा फिगर बनेगा। तो स्टेप टू का जो फिगर बनेगा वो इस तरह से बनेगा। तो हमको ए और बी के यहाँ से क्या निकालना होगा, नॉर्टन रेजिस्टेंस। तो नॉर्टन रेजिस्टेंस निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, यहाँ देखेंगे ये ये किसमें है, पैरेलल में, चार ओम छः ओम पैरेलल में, और ये इसके सीरीज में। तो यहाँ से कॉम्बिनेशन कैसे बनेगा, चार ओम छः ओम के पैरेलल में और, और अगला जो छः ओम है वो उसके सीरीज में। तो इन दोनों को पैरेलल में हल करेंगे, बारह बटे पाँच आएगा और यहाँ पे छः है, छः लिख लिया गया। इसको टोटली हल करेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ दशमलव चार ओम। तो ये हमारा निकल आया नॉर्टन रेजिस्टेंस। अब हम लोग क्या करेंगे, स्टेप नंबर थर्ड पे आते हैं। स्टेप नंबर थर्ड में हम क्या करेंगे, नॉर्टन इक्विवेलेंट बनाएंगे। तो नॉर्टन इक्विवेलेंट में क्या बनता है, हमने बताया था स्टेटमेंट में कि करंट सोर्स बनाते हैं। तो करंट सोर्स कैसे बनता है, एक करंट लगाएंगे, उसके पैरेलल में एक रेजिस्टेंस लगाएंगे, ये हो गया, ये है ए, ये है बी, इसे कहेंगे हम आर एन, ये होगा I S C. तो I S C का मान कितना आया था, I S C का मान आया था एक दशमलव पाँच एम्पियर, और आर एन का मान कितना आया था, आठ दशमलव चार ओम। चार आया था, दो आया था, सही है, सही है, चार आया था। अब हम क्या करेंगे, ये हो गया हमारा नॉर्टन इक्विवेलेंट। अब हम जो रेजिस्टेंस को शॉर्ट सर्किट किए हैं उसको ला के लगा देंगे यहीं पे।
कितने ओम का हमने शॉर्ट सर्किट किया था? दो ओम का। इसी में जाने वाले हमको करंट का मान चाहिए। तो हम क्या करेंगे यहाँ से? यहाँ से कितने एम्पियर करंट जा रही है? डेढ़ एम्पियर का। तो अब यहाँ पे देखो दोनों पैरेलल में है रेजिस्टेंस और दोनों इक्वल नहीं है। अब यहाँ पे करंट डिवाइडर रूल का प्रयोग करेंगे और देखते हैं कैसे लगाते हैं करंट डिवाइडर रूल। तो यहाँ से टोटल करंट आई है, हमको इसमें जाने वाली करंट चाहिए तो आई बराबर लिखेंगे। दो रेजिस्टेंस है, जिसमें जिस रेजिस्टेंस में जाने वाली करंट का मान पूछा जाए उसके अपोजिट का जो रेजिस्टेंस है उसको ऊपर लिखेंगे। तो पहले क्या लिखेंगे? पहले लिखेंगे टोटल करंट, पहले लिख लो। तो सबसे पहले लिखेंगे टोटल करंट। टोटल करंट कितना है? एक दशमलव पाँच गुणे इसमें जाने वाली करंट पूछा गया है तो इसके अपोजिट जो रेजिस्टेंस है कितना है? आठ दशमलव चार। अपोजिट रेजिस्टेंस को ऊपर लिखो और बटे दोनों रेजिस्टेंसों का योग कितना हो जाएगा? टेन पॉइंट फोर ओम। इसको हल कर लेंगे, जो आएगा वही हमारा नॉर्टन इक्विवेलेंट का दो ओम में जाने वाले करंट का मान होगा। तो हल करते हैं इसको। तो इसको हल करने पे हमारा आएगा, गुणा करेंगे तो बारह सौ साठ का एक सौ चार आएगा और हल करेंगे बारह दशमलव one one five ampere answer आएगा। I hope आपको ये वीडियो समझ में आया है। अगर समझ में आया है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगले टॉपिक में हम आएंगे लेके आपके लिए सुपर पोजिशन थ्योरम। धन्यवाद।